दशेरा विज्यादश्मी एटले शूं धर्मनो जय थाय छे, अधर्मनो नहीं सत्यनो जय थाय छे, असत्यनो नहीं दशानन एटले दश माथावाडा रावणनो आ दिवसे भगवान श्री रामचंद्रे नाश कर्यों माटे दशेरा अशाधनी मैगगर्ज नानी जेम अटहास्य करतो रावण युद्ध भूमी पर निर्भय बनी उभोहतो भगवान श्री रामना प्रत्येक बान अफळ जता हता त्यारे विभीषने नजीक आवी ने शांत चित्ते कहिऊ नाभीकूंड पियुश बस चार के नाथ जियत रावनू बल ताकेटू सुनत विभीषन बचन कृपाला हर्शी गहे कर बान कराला आई है प्रभू रावण ना नाभीकूंड मां अम्रुत्रूम्पी कुम्भ छे जेना प्रतापे तेना शिर्क पाई छे छता सजीवन थाई छे ज्या सुधी अम्रुत्रूम्पी कुम्भ फूटी नहीं जाये त्या सुधी रावन अमर रहेशे विभीषन नि विसमेभरी वात साम्भरी भगवान श्री ्रामचंद्र जी ये रावण ना नाभिकूंड पर गृष्टी करी अठास्य करतो रावन श्री रामचंद्र जीने ललकारी रहो हतो त्यारे भगवाने ब्रमास्त्रने धनुष्य पर चढ़ावियू स्वस्थचित्ते श्री रामचंद्र जीये रावनना नाभीकुम्भनू लक्ष्य साधी ब्रमास्त्रने छोडियू धनुष्यमाथी चुटेला ब्रह्मास्त्रे रावणना नाभिकुम्भने छेदी नाख्यूं। नाभिकुम्भ छेदाता अम्रुत टुम्पी कुम्भ फुटी गई अने तरतज महाकांती वालो महान शिवभक्त रावण प्रुथवी पर धली पड़यो। अन्ते साथ दिवस अने साथ रात्री सुधी अखंडिक चालतु रामरावणनु युद्ध पूर्ण थयू। भगवान श्रीराम चंद्र जीए आ दिवसे रावण पर विजय प्राप्त कर्यों माटे विज्यादश्मी पन कहवाय छे। दशेरा एटले विर्तानी अने शौरेनी उपासनानू पर्व भगवान श्रीराम चंद्र जीनो आ भव्य विजय भारत वर्ष मा विज्यादश्मी तरीके दर वर्षे उजवाय छे। आ दिवसे देवताओ अने मनुष्य पर लामबा समेथी रावण ग्वारा थतो अत्याचार भगवान श्रीराम चंद्र जी द्वारा सदाचार मा परेणम्यों। असत्य पर सत्यनों अने एक दैवी शक्तीनों आसुरी शक्ती पर भव्य विजय थयो। बीजा एक अर्थ मुझब जोईये तो विज्याद्शमी सक प्रेणानू महाप्रेरक पर्व छे। मानवीनी अंदर रहेला दश प्रकारना आसुरी तत्वो जेवाके काम क्रोध, लोब, मोह, मद, मत्सर, आशा, तुरुष्णा, अहंकार, इर्षा। आ दश आसुरी तत्वो पर विजय मेलववानी एक प्रेणा आ प्रेरक पर्व आपन सर्वेने आपे छे। आपणा मनमा रहेला आ दश आसुरी तत्वो ने जो आपने ज भगवत क्रुपाथी नाश करिये तो जीवनमा खरा अर्थमा विज्यादश्मी उज्वाए। विज्या दश्मीनू आ प्रेर्णा पर्व मानवमनमा छवाएली निराशाओनी वच्चे एक नवीज आशाओनों संचार करे छे। अन्याई अने अत्याचारनू सामराज्य भले गमे तेटलू प्रस्थापित थयू होई, छता पण एक दिवस आ दुष्ट सामराज्य अन्याई अने सदाचारना सात्विक्षो द्वारा पराजित थवानूज छे। विजय हम्मेशा सत्यनोज थाई छे। जीवनमा गमे तेटली मुश्केली आवे तोपन धीरज न गुमाववी जोईये अने अडिखम उभा रहेवू जोईये। अडग मनना मानवियोज विज्यपता का फरकावी शके छे। विज्या दश्मी पर्व अन्यासना अंतनूपन प्रतीक छे। सदियोथी आपने त्या गामो गाम अने शहरेशहर रावणनू दहन करवामा आवे छे छता जाने रावणनो नाश्ज थतो ना होई तेवू लागी रहिऊं छे। रावणना नाश्थवाने बदले अनेक नवा रावणो उभा थता होई तेवू जोवा मली रहिऊं छे। समाजमा दिन प्रतिदिन हिंसा व्यभीचा चोरी कोईनू अन्हकनू पड़ावी न लेवानी बद्दानत आदी दुशित भावो वधी रहा छे। ते आपने सहू कोई प्रत्यक्ष जोई रहा छिए। आ ए भारत छे ज्यामा सिताना पालवनो विक्रुत स्पर्श करयो ए रावणना दर्श-दश माथाने कापीने माटीमा रगदोडी देवामा आव्या हता अने द्रौपदीनी लाज लूटवानो प्रयत्न करनार दुश शास्ननो हात उखाडीने फगावी देवामा आव्यो हतो। गुरुपुत्रीने बहन मानवानी कुद्रुष्टी के भाभीने माता मानीने चौध-चौध वर्ष सुधी तेमनी चर्णरज माथे चड़ाववानी लक्ष्मन अर्दश्टिये भारतने भारत राख्यूं ज्यारे आजे केटलाक युवानोनी आखमा विश्यवास्नाने लिधे सापोलिया रमता थाई गया छे। बहन दिकरी आजे सलामत रही नथी। आशू छे। रावन वृत्ती के बीजू काई। दशेराना दिवसे रावन आपना मातो थोड़ा घणा अंशे वसी रहो नथी तेनी तपास करवानी जरूर छे। पहला तो विश्रवानों पुत्र दश माथा वालो एक जरावन हतो। आजे ठेर ठेर गामो गाम अने शहरे शहर बहें मादिकरी उपर कुद्रुष्टी करनार अनेक रावनों जोवा मले छे। आनो मतलब ए थयो के मानसमा उंडे उंडे रावन जीवी रहो छे। माटे अनीती, अत्याचार, कुट नीती, बढ़ातकार जेवा दोशोंने हटावी नीती, नियम, व्रत, सदाचार, सदभावना अने प्रेमना बीजनू वावेतर करीने कुटुम्ब, समाज अने राष्ट्रने अंधकार माथी उजास तरफ लई ज भगीरत संकल्प करवानो आपने सवकोईने आजनो दिवस प्रेणा आपे छे। माटेज सर्वावतारी भगवान श्री स्वामी नारायने वचनाम्रुत आदी सास्त्रों मा कहिूं छेके, मन अने द्रुष्टी उपर संयम केड़वो। अने ते नाश पाम्षे त्यारेज आपने दशेराना दिवसे रावणनू दहन कर्यूते सार्थक गणाशे। आजे आ संसारमा दुषकाल छे सज्जन्तानों मानसाईनों अने दुर्गुणों सामे लड़नारी मर्दानगीनों। शरीरूपी वहनमा श्वासना सिलिंदर लईने भटक नाराक्या ओचा छे। आजे है आपी आपनी भारतिय संस्कृतीने याद करवानी जरूर छे। तेनी जे यशोगा था छे ते कलंकित न बने ते रितनू जीवन जीववानू छे। आपने दशेराना पर्वने मात्र रावणना पुत्रानू दहन करीने के फाफडाजलेबी खाईने ज उजववा पूर्तु सिमित न राखू जोईए। परंतु आ दशेराना दिवसे दरेक भारतना नागिर के पोतानामा रहेला काम, क्रोध, लोब, मोह, मद, मत्सर, आशा, तुरुष्न, अहंकार, इर्श्या आदश महाशत्रूने जितवानों प्रयत्न करवो जोईए। जे थी हृद्यमा रहेली जे रावन वृत्ती छे, तेनो नाश थाय अने रावन वृत्ती नाश करीने जो दशेरा उजववामा आवे तोज दशेरा विज्यार्शमीनी उजवणी सार्थक कहवाशे। सकंद पुराणनी कथा मुजब आजना दिवसे जीवप्राणी मात्रने रंजाडनार देवोने दुख आपनार महिशासूर नामना दैत्यने नवन्व दिवस सुधी युद्धमा लड़ीने हरावी पार्वती जिये तेनो सहार कर्यो हतो। इंद्रियोंनी वृत्ती महिश अर्थातू पाड़ा जेवी सयम हीन छे। ते भगवाननी शक्ति थीज जीती शकाय छे। ते आ उत्सवनों मर्म छे। असुरना पराजय अने शक्तीना विज्यना आनंद मा बहनों नवरात्रीमा गर्बा गाईने आनंद व्यक्त करे छे। शक्तिने वधावे छे, परंतु नवरात्रीमा आजे सर्वत्र माताजीने प्रसन करवाना नामे स्वच्छंदता अने स्वेचाचार प्रवेश्या छे भक्तिने व्यापारिकरणनु रूप आपी देवामा आवियू छे शक्तिने बदले जाने विक्रुती नीज पूजा देखाये छे डिसको डान्स जेवा विक्रुत वर्तन्थी मुर उत्सवनों मर्म मार्यो जाये छे तेमा महिशासुर्ना नाशने बदले मानव पोतानाज संसकारनों नाशनों तरे छे एक बीजी कथा एवी पन छे के विराट राजा पासे गुप्त वेशे रहेला पांच पांडवो पैकी अर्जुने आ दिवसे शमी व्रुक्ष खीजडा उपर थी पोताना शस्त्रो उतारी विराट राजानी गायो हरी जता दुर्योधन ना सैन्यने हरावी हरण करेली गायों ने पाची वारी हती गांडिलधारी अर्जुने विजय तनकार पन आज दिवसे कर्यो हतो शिवाजी ये औरंग जेबने हराववा आज दिवसे प्रयाण कर्यों हतो बुद्धनो जन्म पन आज दिवसे थयो हतो अनेक पौरानिक कथाओनी स्मृती करावतो आ उत्सव बाह्य तथा आंत्रिक विज्यनो आनंद मनाववानो दिवस छे रामायन काल पर्यंत थी अनेक कथाओ आ उत्सवना बुल माँ छे आम दशेरा अधर्म पर धर्मनो अहंकार पर सार्पनी असत्य पर सत्यना विज्यनो दिवस छे आ दिवसे शस्त्रो अने वाहनोंनी पूजा करवामा आवे छे जे थी आ उत्सव भारतने दिग्विजी थवानो संदेश आपे छे शस्त्रो नी पूजा द्वारा उत्सव स्वविज्थी थवानो पन संदेश आपे छे आ दिवसे लोको अनेक नवा कार्यनो प्रारंभ पन करे छे जे मा चोगडियू जोवानी पन जरूर रहेती न थी आ दशेराना दिवसे शमी पूजन करवामा आवे छे आ शमी पूजन करवानो शास्त्रोक्त एवो हेतु जानवा मले छे के विश्वामित्र रुशीनो शिष्य कौट्स गुरुदक्षिना माटे धन लेवा रगुराजा पासे गयो रगुराजाय विश्वजित यगन माटे पोतानी बधीज संपत्तीनु दान करी दिधेलू अने पोते माटीना पात्रमा जमता हता कौट्स ने खाली हाथे जवुन न पड़े ते थी रगुराजाय आ दशेराना दिवसे कुबेर उपर चड़ाई करी कुबेरे हारी ने शमी व्रुक्ष उपर चौद करोड सोनाम हीरो वर्साबी किनसे ते धन गुरुने दक्षिनामा समर्पित कर्यू गुरुये ते धन गरीबोने वहेंची दीधू आ पची शमी व्रुक्ष ना पान सुवर्ण तुल्य गणाया आम शमी धन आप्यू ते थी लोको शमी पूजन करे छे दशेरा एटले वीर्तानों वैभव, शौर्यनों शुरुंगार अने पराक्रमनी पूजा करवी ते अने साथे साथे आपना मनमा बेठेला अन्तशत्रुओ सामे विजय मेलववी एज साचा अर्थमा रावण नो सहार आ शत्रुओ सामे संग्राम मा लड़वा माटे कईू आयूध जोईशे तो तेने नाश करवा माटे धीरजरुपी ढाल अने ज्ञान रुपी तलवार नी जरूर छे धीरज अने ज्ञाने करी संकल्प विकल्प रुपी घाट संकल्पों नो नाश करी ने भगवान नो अखंड भजन थाय तो कोई दोश आपन ने पराभव न करी शके अने जो भगवान ना स्वरूप मा आपनी वृप्ती रहे अने अनहद अपार सुखनी प्राप्ती थाय त्यारेज आपनों विजय थयो कहवाय। जेटली पुराणी छे। माणस गुफामा रहेतो त्यार्थीज तेने कोई ने कोई प्रकारना शस्त्रनेज विजयनू साधन मानियू छे। मानवनी विजय माटेनी भावना एज छे के बीजानों जेटलों वधु विनाशकरी शकाय। एटलोज आपनों विजय थयो कहवाय। परंतु आवा भौतिक विजय पाचल हम्मेशा भै रहेलो छे। अने जैने भै छे, ते साचो विजी न थी। सिकंदर जेवा लाखो विजय ताओने मृत्यूए पराजय आपयो छे। महासत्ताओ पासे मानसोंने मारवाना बोंग छे, पन मृत्यूने मारनारों मृत्यूजई बोंग न थी। विज्यना नशामा हम्मेशा विलास वधे छे। यादवास थड़ी तेनू उदाहर्ण है। मरता पहला मानसने विश्यवासना मारी नाखे छे। पच्छी तो खोखाज मारवाना होई छे। आजे कंप्यूक र्यूग मा मानवसमाजनों महान शत्रू छे नवराश नवरू मन नखोद वाले ते उक्ती अनुसार नवरू मन वधू विलास मागे छे। अने मन साथे लडवानों कोई बोंब आजनों आधुनिक मानवी शोधी शक्यों न थी। साचो विजेता ए छे के जेने मन न जित्यू तो काई जित्यू न थी। परंतु ए मनने जित्वानों आध्यात्मिक उपाय बतावता भगवान श्री स्वामी नारायन सारंगपूर प्रकरणना एक लावचना मृत्मा कहे छे। शब्द, स्पर्ष, रूप, रस अने गंध ए जे पंच विश्य तेमाथी ज्यारे इंद्रियो पाची हठे अने कोई विशय पामबानी इच्छा रहे नहीं, त्यारे सर्वे इंद्रियो वश्च थाय छे, अने ज्यारे इंद्रियो विश्य नो स्पर्ष जिन करे त्यारे म पण इंद्रियों लगण आवे नहीं अने हैयामाने हैयामा रहे। एवी रिते जेने पंच विश्यनों त्याग अती दुरुढपणे करीने थयों त्यारे तेनु मन जित्यू जानुँ। श्री शंकराचार्य जी पण मनिरत्न मालामा कहे छे, खित खात न मनोदीवें। जेने मन जित्यू तेने जगत जित्यू। गड़डा मध्य प्रक्रणना बाविसमा वचनामृतमा भगवान श्रीहरिये मननी साथे लडाई विगते समझावी छे। आपणा महापुरुषोये, रुशिमुनियोये अने नंदसंतोये अनेक ग्रंथो मापण मन उपर विजय मेलववाना अनंत उपायो बताव्या छे। मन जित्वानी वात जेम आध्यात्मिक्ता तरफ निर्देश करे छे। ते मन जित्वाना उपायोपन धर्म पासेज छे। तेथी जडो। चाल्स स्टाइनमेट से रोजर बैपसन ने कहिँ हतू के कोई दिवस लोको जोशे के भवतिक वस्तुओ सुख आपी शक्ती न थी। त्यार पच्छीना दुनियाना वैग्न्यानिको पोतानी प्रयोग्षाडाओ पर्मात्मानी प्रार्थनाओ अने आध्यात्मिक शक्तियो तरफ वाडशे। त्यारे चार जमानानों विकास एकज जमानामा थई गयो हशे। अर्जुनने गांडीवनू बढ़ नहीं पण धर्मना धारक भगवान श्रीकृष्णनू बढ़ हतु। श्रीमद भगवद गीता पण कहे छे पत्र नितितिर्मं। जिया योगिश्वर श्रीकृष्ण छे, अने जिया धनूर्धारी अर्जुन छे त्यां लक्षमी विजय छे। अने तेथीज अर्जुने नारायनी सेना न मागता भगवान श्रीकृष्णने माग्या हता तो तेनों विजय थयो। कैनोपनिशद पण कहे छे के देवो भगवाननू बल भुली गया तो भगवाने तेमने यक्षनू रुप लईने देखाडियू के तमारा थी तो एक सुकू तणखलू पण हलावी शकातू न थी महार्थी चर्चिले पन बीजा विश्वयुध वक्ते हताश थाई प्रार्थनानो आश्रो लिधो हतो तो गांधी जीए पन तोल्स्टोय ने पत्र लखी ने पुछियू हतू के भारत ने स्वतंत्र करवाशो उपाय करिये त्यारे तोल्स्टोय उत्तर आपता कहियू गो बै दुनिया मा एवी कोई समस्या न थीके जे धर्म ना मध्यम्थी हल न थाई शके। धर्म एज बल छे। महाभारतमा वारमवार कहे छे वतो कृष्णस्तो धर्म थतो धर्मस्ततो खय जया भगवान शरी कृष्ण छे त्या धर्म छे अने जया धर्म छे त्या जय छे अमेरिका जेवो अती आधुनिक टेक्नोलोजी धरावतो देश पन तेनी चलनी नोट उपर लखे छे इन गोदवे ट्रस्ट अमे भगवान मा मानिये छिए अधर्मनों क्यारे जय थयो न थी रावने पोताना जीवनकार दर्म्यान केटलाई अधर्मों कर्या हता पोताना मासियाई भाई एवा अलकापुरीना राजा कुबेरने हरावी तेने पुश्पक विमान पड़ावियो हतू नलकु बेरनी अपसरा रंभा उपर बढ़ातकार पन कर्यो हतो पोतानी पतनी मंदोद्रीने मुकी पार की स्त्री सिताजी उपर नजर बगाडी तेमनू अप्रहरन कर्यों अने तेना परिणा मे रामरावननू युद्ध थयो रावन पासे अभेद्य बेथ हतो भगवान श्री राम जमीन उप्रथीज लड़ता हता विभीशने तेमने माटे बेथा लावी आपवा कहिँ त्यारे श्री रामे कहिँ के मारी पासे अदेश्य रत छे जेनू नाम छे धर्मरत तेने सत्यस भर शौर्य अने भगवन निष्ठा निर्भर धैर्यना बेपईडा छे विवेक सन्यम गिन्यान अने वैराग्य रूपी चार घोडा छे सदाचार आत्म निष्ठा अने निष्चय नी त्रण लगाम छे आवी अनेक संपत्ती मारी पासे छे अने अन्ते आ संपत्ती वडे भगवान श्रीराम चंद्रजी ये रावन नो पराजय करयो रावन मन इंद्रियोंनो गुलाम हतो तेथी श्रीराम चंद्रजीना हाथे मार्यों गयो अने तेनु माथु मंदोद्रीना खोडामा पडिव त्यारे मंदोद्रीये विलाब करता करता पन सत्य उच्चारियूं के काम विमुख असहाल तुम्हारा रहा न को कुल रोवन हारा चान के चंद्रगुप्त ने समग्र शास्त्र नो सार एक जवाक्यमा कहियो व्रुक्षने दिशा मिनिस्ट्रिय गए इंद्रियो उपर नो विजय मेलववो एज सर्व शास्त्रों नो गलितार्थ छे भगवान श्री स्वामिनारायने करेली लोको ना आमूल जीवन प्रिवर्तननी अने इंद्रिय सयमनी निहशस्त्र क्रांती जोई मुंबईना गवर्नर सर्जोन मालकम अती प्रभावित थया हता तेनने अनुभवायू हतू के लोको उपर राज्य करवा शस्त्रनी जरूर पड़े परन्तु भगवान स्वामिनारायननी जेम लोको ना हृदय उपर राज्य करवा करूना अने दिव्यता जोईए एक वखत श्रीजी महाराजे गड़ामा संतो प्रमहनसोने बेसाड्याने प्रश्न करयो के रामावतारनी अंदर तो रावनने मारयो सागर उपर सेतु बांधयो अने अनेक असुरोनों संहार करयो एटले भगवान मर्यादा पुरुशोत्तम राम कहवाया श्रीकृष्न भगवाने पन कंसनो नाश करयो गोवर्धन तोड़यो अने महाभारतना युद्धमा विराट स्वरूपना दर्शन करावया एटले एमने भगवान कहवाया मच, कच, वरा, वामन आदिक अवतारोय काईक पराक्रम बतावया एटले एमने भगवान तरीके संसार माने छे परंतु अमे तो आवू काई पराक्रम ज नथी करियू तो पछी अमने तमे बधा भगवान शा माटे मानो छो त्यारे संतोय बे हाथ जोडीने बहु सरस उत्तर आपयो हे महाराज राम अवतारमा मात्र रावन मार्यो, कृष्णावतारमा एक कंसने मार्यो परंतु जे रावन मा रावनत्व हतू जे अंतशत्रूना कारणे ए व्यक्ती रावन बन्यो हतो कंस बन्यो हतो ए अंतशत्रूने कारणे जे आसुरी बीज हतो ते नाश थयू नहतू मात्र रावन के कंस नामनी व्यक्ती नो नाश कर्यो हतो पण तेमा रहेल रावण के कंस ब्रुप्ती नो नाश कर्यो नहतो परंतु आपे अत्यारे प्रत्यक्ष पधारी एवा आसुरी बीज नो नाश कर्यो छे काम, क्रोध, लोब, मोह, माया, मत्सर, इर्ष्या, तुरुष्णा वगेरे दोशो नो नाश करी जिवात माने तमें मोक्षना अधिकारी बनाव्या छे माटे अमें तमने राव प्रिमानिये छिए माटे जवासना उपर विजय मेववा माटे पंचवर्कमा न्युक्त साचा ब्रह्मनिष्ट संतोनो समागम्ज कल्यानकारी नीवडे छे अने एवो संत समागम्ज कल्युगमा अतियावश्यक छे जै श्री रां, जै श्री स्वामी नारायन